क्या आपको पता है कि चीन में चीनी लोगों को अपने ही जमीन पर अधिकार क्यों नहीं होता है और दुनिया के सबसे बड़ा Banyan Tree कहाँ मौजूद है और स्टैचू ऑफ लिबर्टी को 16 वर्षों तक लाइट हाउस की तरह क्यों यूज किया गया था? तो आज इन्हीं सभी सवालों का जवाब जानने वाले हैं, इसलिए आप इस video को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखना। फैक्ट नंबर वन, आपको पता है कि यूनाइटेड स्टेट के मोंटाना शहर के कानून के अनुसार अगर स्कूल का कोई भी छात्र या छात्रा घोड़े में सवार होकर स्कूल जाता है तो उस स्कूल का प्रिंसिपल का फर्ज बनता है कि उस छात्र या छात्रा के घोड़ों को खाना खिलाए, पानी पिलाए एवं दिन भर उनकी देखभाल करे। Fact number two, rental family service Japan की बहुत पुराने समय से चलती आ रही एक प्रकार की सर्विस है, जिसमें कि आप माँ बाप, भाई बहन, पति पत्नी, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड एवं परिवार के लिए किसी भी सदस्य को कुछ समय के लिए किराए पर ले सकते हो। फैक्ट नंबर थ्री, आपको पता है कि 2015 में चीन के कुछ इंटरनेट कोडिंग कंपनी ने अपने ऑफिस में चीयर लीडर्स को काम पर रखा था और ऐसा इन्होंने इसलिए करा था ताकि ऑफिस का माहौल हमेशा खुशनुमा बना रहे। चीन की इस कोडिंग कंपनी में चीयर लीडर्स का काम प्रोग्रामर्स के लिए नाश्ता लाना एवं उनके साथ बातें करके मन की तनाव को कम करना होता था। फैक्ट नंबर फोर, आपको पता है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी को फ्रांस के द्वारा अमेरिका को अठारह सौ छियासी ईस्वी में तोहफे के रूप में दिया गया था, लेकिन उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति ग्रोवर क्लीवलैंड ने इसमें बिजली लगाकर इसे 16 सालों तक लाइट हाउस के रूप में इस्तेमाल किया था। वैसे स्टैचू ऑफ लिबर्टी को अमेरिका और फ्रांस दोनों ने मिलकर बनाया था। फैक्ट नंबर फाइव, आपको पता है कि चीन में चीनी नागरिक अपनी खुद की निजी संपत्ति नहीं खरीद सकते हैं, क्योंकि उनके द्वारा खरीदी गई संपत्ति पर चीनी सरकार का पूरा अधिकार होता है और इसलिए सरकारी काम के लिए वहाँ के सरकार वहाँ के लोगों की जमीन का कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके बदले में वहाँ के नागरिक को पैसा भी नहीं दिया जाता है। फैक्ट नंबर सिक्स, देखिए कोलकाता में दुनिया के सबसे बड़ा और सबसे पुराना बरगद का पेड़ मौजूद है, जिसे द ग्रेट Banyan Tree के नाम से जाना जाता है और यह Banyan Tree लगभग 255 वर्ष पुराना है, जो कि पूरे पांच एकड़ जमीन में फैला हुआ है। इस Banyan Tree की हाइट 79 फीट ऊंची है, जिसमें कि 2800 से भी ज्यादा जड़ें एवं सैंतीस सौ बहत्तर एरियल रूट मौजूद हैं। देखिए एरियल रूट का मतलब होता है कि बरगद के पेड़ में ऊपर से नीचे की ओर उसकी पतली तना जो कि ग्राउंड में जाकर एक जड़ का रूप ले लेती है, तो इसी तने को एरियल रूट कहा जाता है। वैसे इस पेड़ की सुरक्षा के लिए तेरह एक्सपर्ट स्टाफ तैनात किए गए हैं। तो बस अगर ये video अच्छी लगी है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।